Hey what's up guys welcome to YouTube course और आद में आपको बताने वाला आप YouTube के से फर्स्ट अपना वीडियो अप्लोड कर सकती हूँ So yeah guys without wasting any more time let's do further सबसे पहले हमको हमारी YouTube चैनल उपन कर लेनी है And then go to right up side bar and click on upload video एक नया option खुलेगा आपके सामने upload video का And click on select file और जहाँ पर भी आपका वीडियो है आपको वहाँ पर डून कर आपको open कर लेना है अगर आपको यह नई करना तो आप यहाँ पर simply drag and drop भी कर सकती हो जहाँ पर भी आपका वीडियो है आपको वहाँ पर चला जाना है उसको पकड़ कर आपको browse में YouTube में डाल दे रहा है जिसे ही आप drag and drop कर आपका वीडियो अप्लोड होना शुरू हो जाएगा और आपको डिटेल से यहाँ फिल कर देने है टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टेक्स तो मेरा डिटेल में मैंने अभी टाइटल डाल दिया है और अब मैं डिस्क्रिप्शन कोपी कर लूँगा जिसे कि अभी तर नीचे देख सकते हो मेरा वीडियो अप्लोड होना स्टार्ट हो चुका है हम डिस्क्रिप्शन कोपी कर लेगे और मैंने यह description डाल दिया यह पूरा यह पर से आप thumbnail अप्लोड कर सकते हो अगर आपको यहां से अप्लोड दें करनी तो आप simply drag and drop भी कर सकते हो जिसी के भी यह देख सकते हो मैंने drag and drop किया यहां से नीचे से आप playlist select कर सकते हो मैंने अभी यह जैसे कि आप देख सकते हो अभी यह playlist में add कर दिया यह video और इदर नीचे आपको पूछेगा यह video किसली है kids के लिए है या फिर kids के लिए नहीं है और यह video age restricted है मतलब 18 plus है कि नहीं आप इदर से वह select कर सकते हो तो मेरा video 18 plus नहीं है तो मैं no कर दूँगा अगर आप paid promotion करते हो तो आपको यहाँ पर click करनी है और हम नीचे आजाते टेक्स पर टेक आप यहाँ पर डाल सकते हो मैंने already कुछ टेक्स लिखे हुए है तो आप मैं simply copy and paste कर दूँगा आप 501 तक टेक्स डाल सकते हो और मैं नीचे आजाओंगा इधर से आप language select कर सकते हो आपने वीडियो की इधर आप captain certificates select कर सकते हो और आपकी इधर recording date डाल सकते हो और यहाँ पर आपका वीडियो location भी डाल सकते हो मैं इंडिया select कर लेता हूँ यह हमारा पूरा complete हो चुका है अब हम simply click करेंगे next पर next है हमको यहाँ पर add करना है end screen और add card तो हम पिया लिए end screen add कर लेते हैं यह आपको मदद करेगा थोड़े view ज्यादा लाने में end screen तो हम यहाँ पर select कर लेते हैं आप लोग यह आपको यह simply set कर लेना है and after that click on save after that click on next यहाँ पर आपको option मिल जाएगे बहुत सारे आपको public करना है कि नहीं अग्भी private रखना है तो private रख सकते हो unlist भी कर सकते हो और आपको जब्दी भी आपको यह upload करना है तो इसके लिए आप एक schedule भी रख सकते हो कोई भी date time सब कुछ आप यहाँ से setting कर सकते हो और optimization कर सकते हो अभी के लिए हमको अभी publish करना है तो हम पब्लिक पर click करेंगे and then click on publish और आपका यह वीडियो upload हो चुका है आप यहाँ से अपना वीडियो शेयर भी कर सकते हो कोई भी social platform पर और embed करको आप यहाँ पर कोई भी website blog पर upload भी कर सकते हो आप यहाँ पर देख सकते हो हमारी वीडियो अभी हमने upload किये YouTube पर आप इससे simply वीडियो upload कर सकते हो अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो हिट लाइक बटन और सब्क्राइब कर ले हमारी चैनल को क्योंकि मैं यह से YouTube रिलेटर वीडियो बनाता रहता हूं और यह हमारा YouTube की complete course और यह सीरीज जा रही है अगर आपने पुराने वीडियो नहीं देखे तो आप देख सकत है और मेरे डिस्ट्रप्स में उसके लिंक दें दिये है और नए वीडियो के लिए हिट दे सब्क्राइब बटन सो देट सिट पर इस वीडियो थेंक यू